हाँ तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं ANM को लेकर जो अब नई सूचनाएँ निकल कर आ रही है। जैसे कि आपको Cbt qualify वाले अभ्यर्थी का क्या कुछ कहना है वो भी आपको सच्चाई हम बताएँगे। साथ ही सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बड़ी अपडेट आ रही है, उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। और जो आप लोगों की सुनवाई की जो नई डेट है, जो नई तारीख है, वो किस दिन है, किस दिन आप लोगों का जो नया सुनवाई है जिसका आप लोगों को इंतज़ार है, और आय आपके आयोग को भी उसका इंतज़ार है, क्योंकि आयोग भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के कारण ही रुका हुआ है। और ऐसे में एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है कि Cbt qualify वाले अभ्यर्थियों का जो अपना में जो बॉन्डिंग था उसको लेकर कुछ अपडेट निकल कर आ रही है, क्योंकि उन सब का कहना है जो कलेक्शन किए जा रहे हैं उस पर कुछ मैटर आ रहे हैं। साथ ही जिनके द्वारा केस दर्ज किए हैं वो भी थोड़ा सा अब पीछे हटने की कोशिश कर रहे हैं। तो क्या कुछ है वो सारी सच्चाई हम आपको बताएँगे और अगला सुनवाई का जो डेट है वो क्या रहने वाले हैं उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे, क्योंकि आप लोग को इंतज़ार है अपने अगली तारीख की, जो अगली सुनवाई का जो तिथि है उसको सबका इंतज़ार है। तो जैसे कि आप लोगों को जो डेट है अभी यहाँ पर शो नहीं कर रहा है कि किस दिन इसकी सुनवाई है, लेकिन हम आपको बता दें कि आप लोगों को परसों तक बुध या बृहस्पतिवार तक आपको डेट मिल जाएँगे, जो कि सुनवाई का जो डेट है, नया जो तारीख है वो आप लोगों को देखने को मिल जाएँगे। और जो Cbt वाले जो क्वालिफाई वाले जो अभ्यर्थियों ने जो केस किया है वो इन्हीं बातों को लेकर घबरा रहे हैं कि पहला जो सुनवाई हुए उसमें कुछ नहीं हुआ, क्योंकि जितने सुनवाई होंगे उतने सुनवाई में वकील को आपको फीस देने होते हैं और भी बहुत सारा खर्चा होते हैं, तो उसके लिए सबसे कलेक्शन भी करना होता है। तो उन सब का कहना है कि इतने सारे डेट एडजर्न किए जा रहे हैं, बढ़ाया जा रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट है उसमें भी थोड़ा सा डेट तो देखने को मिलेंगे ही। जब आप लोगों ने हाई कोर्ट में इतनी बहस देखे हैं तो आप लोग सुप्रीम कोर्ट में जब गए हैं तो दो तीन हेयरिंग तो आप लोगों को फेस करना ही पड़ेगा। और इस हेयरिंग की हम बात करें तो नेक्स्ट जो आपकी सुनवाई का जो डेट है वो आपको जल्द ही देखने को मिलने वाले हैं। दो से तीन रोज़ में आप लोगों को नई सुनवाई डेट भी मिल जाएँगे। साथ ही और यदि हम बात करें तो आप लोगों का इस दिन सुनवाई नहीं हो पाए थे और और नए जो सुनवाई होंगे उसमें दिलचस्प बात देखने की ये होंगी कि क्या अंजलि कुमारी इसमें एक्टिव रहते हैं या क्या कुछ उनके तरफ से संकेत देखने को मिलेंगे, क्योंकि अंजलि कुमारी हो सकता है कि अब ज़्यादा एक्टिव नहीं देखने को मिल रहे हैं इस केस को लेकर। तो आगे की जो सुनवाई है उसमें ये सारी बातों पर भी चर्चा करेंगे और जो सुनवाई की जो तिथि है उस पर भी हमने आपको डिटेल्स में बता दिए कि आप लोगों को दो दिन वेट करिए, जो नई सुनवाई की जो तिथि है, जो नई तारीख है वो आप लोगों को देखने को मिल जाएँगे। साथ ही यदि हम बात करें तो जो डायरेक्ट काउंसलिंग की जो मांग कर रहे हैं, जो भी कैंडिडेट है, उनके द्वारा आ, मतलब कि उनके द्वारा अभी केस फाइल नहीं किए गए हैं, लेकिन आ, वो सब भी इसको लेकर बहुत ही एक्टिव है, क्योंकि उनका भी कहना है कि हम लोग केस जीतेंगे। और क्या कुछ होता है, क्योंकि केस पे ही अब सुप्रीम कोर्ट के ही फैसले पर, इसी केस पर अब डिपेंडेंट है कि सुप्रीम कोर्ट क्या कुछ निर्णय देते हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के निर्णय से ही अब आयोग भी आपकी बहाली का प्रोसीजर आगे बढ़ाएंगे और आगे कंटिन्यू भी करेंगे। आप लोगों की बहाली की सारी प्रक्रिया उन्हीं के आ, सुनवाई का जो फैसला आएंगे उन्हीं के आधार पर। तो ये सबके लिए ज़रूरी है कि उनमें सुनवाई में क्या कुछ दिए जाते हैं, कि कितना किसके पक्ष में जाता है या मिला जुला फैसला आता है, वो आप लोगों को बहुत ज़्यादा समय नहीं देने होंगे। जैसे कि हाई कोर्ट में ज़्यादा समय लग रहे थे तो सुप्रीम कोर्ट में ज़्यादा समय नहीं लगेंगे, लेकिन फिर भी केस है तो थोड़ा बहुत डेट बढ़ता ही है, डेट देना ही पड़ता है और उसमें थोड़ा सा समय तो देना ही पड़ेगा। और भी आगे की जो जानकारियाँ हैं वो आपको मिलते रहेंगे। और साथ ही आपकी क्लासेज रेगुलर चल रही है, आप लोग क्लास ज्वाइन कर लीजिए। इस नंबर पर कॉल करके, व्हाट्सअप करके आप लोग क्लास ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। डेली आपकी लाइव क्लासेज चल रही है और ज़रूर लाइव क्लास में आप लोग अटेंड होइए। तो आगे की और भी जो जानकारियाँ हैं, जो भी इन्फॉर्मेशन होंगे वो आप तक पहुँचते रहेंगे, सारी जानकारी आपको मिलते रहेंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को जो भी नया कैंडिडेट है सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लें।